नमस्कार, मेरा नाम हेमंत कुमार है और आप आ चुके हैं News18 के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज हम बात करेंगे भारत का स्मार्ट मूव, क्या विदेश मंत्री S Jaishankar की पाकिस्तान यात्रा है। क्योंकि S Jaishankar Pakistan जब गए, पाकिस्तान का उनका ये दौरा पूरी दुनिया में चर्चाओं में आ गया और इसी को लेकर के आज हम बात करेंगे इस दौरे पर विस्तार से कि भारत ने क्या हासिल किया, इस दौरे में S Jaishankar का पाकिस्तान पहुंचना संदेश क्या रहा। 2015 के बाद करीब 9 साल से ज्यादा वक्त गुजर गया जब कोई भारतीय नेता पाकिस्तान गया हो और इतने लंबे वक्त के बाद इस्लामाबाद का यह दौरा अपने आप में बहुत कुछ कहानी कह गया। भारत और मोदी सरकार का स्मार्ट मूव ये दौरा है, इसे लेकर के भी चर्चाएं हुई। ये ऐसा इसलिए क्योंकि दरअसल शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एससीओ की बैठक हुई। एससीओ की बैठक में शामिल होने के लिए विदेश मंत्री S Jaishankar Pakistan गए। एससीओ का गठन हुआ था 2001 में और इस गुट में चीन, रूस, ईरान के साथ साथ भारत, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान के साथ साथ उज्बेकिस्तान भी इसके सदस्य हैं। पाकिस्तान में इस बार की समिट आयोजित हुई एससीओ की और भारत के शामिल होने को लेकर के पहले से ही आशंकाएं थी क्योंकि दोनों देशों के रिश्ते अच्छे नहीं हैं। हालांकि पाकिस्तान ने इस समिट में शामिल होने के लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आमंत्रित किया था, लेकिन पाकिस्तान में अस्थिरता के माहौल, कानून व्यवस्था के बद से बदतर हालात और दोनों देशों के रिश्तों को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जाने की पाकिस्तान में उम्मीद नहीं थी। लेकिन ये जरूर लग रहा था कि भारत इस समिट में किसी जूनियर मंत्री या फिर ब्यूरोक्रेट को पाकिस्तान भेज सकता है, इस्लामाबाद भेज सकता है। इन सब के इतर एक तस्वीर यह आई जब विदेश मंत्री S Jaishankar के जाने की घोषणा हुई। पाकिस्तान भी इसे हैरानी की नजर से देख रहा है। अब आते हैं भारत के मोदी सरकार के स्मार्ट मूव पर, क्योंकि भारत में ही नहीं पाकिस्तान में भी विदेश मंत्री S Jaishankar के इस्लामाबाद के पाकिस्तान के दौरे को लेकर के चर्चाएं बड़ी तेजी के साथ सुनने में आई। पाकिस्तान की पूर्व विदेश मंत्री हिना रब्बानी खार ने विदेश मंत्री S Jaishankar के पाकिस्तान के दौरे को भारत का स्मार्ट मूव बताया। हिना रब्बानी ने कहा कि भारत ने किसी ब्यूरोक्रेट को ना भेजकर S Jaishankar को भेजने का जो फैसला किया और इस पर उनका यह मानना था कि यह भारत का स्मार्ट मूव है। भारत के साथ उन्होंने कहा कि हमारा द्विपक्षीय संबंध सामान्य सतह पर नहीं है, यहां तक कि दोनों देशों में एक दूसरे के यहां पर उच्चायुक्त भी नहीं है और ये बहुत अजीब सी स्थितियां हैं।
वैसे विदेश मंत्री S Jaishankar के पाकिस्तान दौरे से दोनों देशों के रिश्तों को सुधरने की एक उम्मीद कुछ लोगों के भीतर जगी भी, पाकिस्तान के लोगों ने भी इसे इस नज़र से देखा, लेकिन इस बात की उम्मीद नहीं की जा रही थी भारत में। जैसा कि इस्लामाबाद के दौरे से पहले विदेश मंत्री ने इस बात के खुद संदेश संकेत दिए थे, कहा था कि ये दौरा एक क्षेत्रीय समिट के लिए है, मैं पाकिस्तान और भारत के संबंधों पर चर्चा करने के लिए नहीं जा रहा हूं, मैं एससीओ के एक अच्छे सदस्य के तौर पर इस्लामाबाद या पाकिस्तान जा रहा हूं, ऐसा विदेश मंत्री S Jaishankar ने अपने इस दौरे से, अपनी यात्रा से पहले कहा। अब हम बात करते हैं कि आखिर भारत ने इस समिट में क्या-क्या अर्जित किया भारत के हिस्से में और संदेश दुनिया को क्या दिया। आतंकवाद के मुद्दे पर भारत ने संयुक्त राष्ट्र समेत कई अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर पाकिस्तान को कई बार लताड़ लगाई, लेकिन ये पहला मौका है जब भारत ने पाकिस्तान की जमीन पर ही उसे आतंकवाद के मुद्दे पर धो दिया। विदेश मंत्री S Jaishankar ने पाकिस्तान में घुसकर आतंकवाद पर ऐसी स्ट्राइक की कि पाकिस्तान खुद तिलमिलाता देखा गया। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद में SCO summit की अध्यक्षता कर रहे shehbaz sharif चाहकर के भी भारत की बातों का जवाब नहीं दे पाए। पाकिस्तान की हालत तो ऐसी हो गई कि जैसे किसी को लगातार मार पड़ रही हो, दर्द से उसे रोना आए, लेकिन वो रो भी नहीं पा रहे हो। ऐसी तस्वीरें पाकिस्तान से सामने आई। बहुत ही सधे हुए अंदाज और नपे तुले अल्फाज में भारत के विदेश मंत्री S Jaishankar ने पाकिस्तान की जमीन पर आयोजित इस एससीओ के मंच से पाकिस्तान और चीन दोनों को एक साथ सुनाया और जमकर सुनाया। अपने भाषण में S Jaishankar ने आतंकवाद को सबसे बड़ा खतरा बताया और एससीओ में शामिल देशों को पांच अहम संदेश दिए हैं। पहला संदेश है, आतंकवाद मानवता के लिए बड़ी चुनौती है, पूरी दुनिया के लिए। दूसरा संदेश है कि आतंकवाद का खात्मा बहुत ज्यादा जरूरी है और भारत इसे लेकर हमेशा से प्रतिबद्ध रहा है। तीसरा संदेश यह था कि तीन बुराइयों का मुकाबला बहुत जरूरी है, सीपीईसी की ओर से भी इशारा हुआ। पांचवा संदेश ये कि चीन पाकिस्तान को यह नसीहत नहीं है। S Jaishankar ने पाकिस्तान की उन सारी उम्मीदों पर भी पानी फेर दिया जो उनके दौरे से पाकिस्तान पाले हुए बैठा था कि दोनों रिश्तों के सुधरेंगे रिश्ते या फिर ट्रेड जो है वो कायम हो पाएगा। पाकिस्तान के लोग तो ये भी उम्मीद लगा करके बैठे थे कि शायद S Jaishankar के दौरे से भारत और पाकिस्तान के बीच के जो रिश्ते हैं उनमें तनाव थोड़ा कम हो जाए, दोनों देशों के रिश्तों पर जमी बर्फ पिघल जाए और भारत और पाकिस्तान के बीच में फिर से व्यापार शुरू हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। S Jaishankar ने एससीओ के मंच से पाकिस्तान और चीन दोनों को खरे खरे शब्दों में यह संदेश दिया कि पहले सदस्य देशों को अच्छा और ईमानदार पड़ोसी बनने की जरूरत है। उन्होंने संदेश दिया कि सीमा पार से जो आतंकवाद, उग्रवाद और अलगाववाद आ रहा है, पैदा किया जा रहा है, वो तुरंत और सबसे पहले खत्म होना चाहिए, तभी बातचीत हो सकती है। उन्होंने यह भी संदेश दिया कि बेईमानी, धोखेबाजी और खराब पड़ोसी एससीओ चार्टर का उल्लंघन भी है। आपसी सम्मान और संप्रभुता, समानता पैदा करने की जरूरत है इस संगठन में। उन्होंने कहा कि क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता को मान्यता देना बहुत ज्यादा जरूरी है। सहयोग का आधार एक तरफा एजेंडा नहीं है, वास्तविक भागीदारी हो, यह भी संदेश विदेश मंत्री S Jaishankar की तरफ से पाकिस्तान की जमीन से दे दिया गया। व्यापार और व्यापारिक मार्गों को लेकर के एससीओ की तरक्की नहीं हो हो सकती है इस तरह के मार्गों से। ये संदेश भी चीन को और पाकिस्तान को दोनों को शामिल अंदाज में S Jaishankar ने दिया है। S Jaishankar ने इस समिट के दौरान कहा कि हमारी कोशिशें तभी आपस में रंग ला पाएंगी जब एससीओ चार्टर के प्रति सभी देश प्रतिबद्ध हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि विकास और वृद्धि के लिए शांति और स्थिरता बहुत जरूरी शर्त है। साथ ही चीन पाकिस्तान को यह याद भी दिलाया कि एससीओ के चार्टर में तीन बुराइयों से निपटने में किसी भी तरह का समझौता नहीं करने की बात की गई है। पहली बात तो यह है कि आतंकवाद, उग्रवाद और अलगाववाद, इनसे निपटने के लिए किसी समझौते की बात को लेकर के उन्होंने याद दिलाया कि किस पर आगे बढ़ना चाहिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा? पाकिस्तान की ये यात्रा विदेश मंत्री S Jaishankar की भारत के खाते में क्या-क्या लेकर के आई, इसकी जानकारी आपको कैसे लगी, ये हमें कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर बताएं और अच्छा लगा हो तो इसे शेयर कीजिए, बाकी लोगों तक भी पहुंचाइए। नमस्कार।